हेलो एवरिवान कैसे हैं आप लोग चलिए हम लोग बात करेंगे आज आउकल समी करन हमने जो पड़ा है उसका अनप्रियोग हम इसकी चर्जा करेंगे तो आईए हम कुछ सवाल से समझते हैं अभी हमने आउगल समी करन को हल करना सीख लिया सारी बाते हमने सीख लिये अब इसका क्या अनप्रियोग होगा हमाए दैनिक जीवन में आईए उसको देखते हैं सबसे पहला सवाल हम इस पर ले रहे हैं सवाल एक बार हम पढ़ते हैं इसको आप ध्यान सुनिए वर्तमान में एक कोई फर्म है 2000 नग बना रही है कोई जी बना रही है 2000 नग बना रही है यह अनुमान लगाया गया है कि अतिरिक्त कामगारों की संख्या यक्स के सापेक्ष उतपादन पी के परिवर्तन की दर यह है आपका इसको क्या के यक्स के सापेक्ष पी में परिवर्तन की दर और वह आपको इतना दिया हुआ है करा है यह दिफर्म 25 कामगार अधिक लगाती है तो नगों की उतपादन का नया अस्तर क्या होगा तो सबसे पहले जो हमारे 2000 नग बना रही यह तो अलग बात है अब हम यह तो चीज हम बा तो यक्स क्या है अतिरिक्त कामगार है अतिरिक्त जो है जो मजदूर है वो है और इनकी सापेक्ष जो उतपादन की दर पी है उसमें इस रूप से परिवर्तन हो रहा है तो अगर हम इसकी बात करें तो इसको हम लिख रहे हैं यहां की देखिए इसका सोलोशन क्या होगा त 100 dx minus 12 under root dx dx अब हम करेंगे दोनों पक्षों में समा कलन दोनों पक्षों में समा कलन करेंगे हम इस आउकल समिकन को हल कर लेंगे क्या मिलेगा इसको देखिए यहां तो मिल जाएगा P यहां मिलेगा 100x और minus 12 तो बहर आ जाएगा root x का जो integration होगा वो x की power 3 by 2 बटे 3 by 2 हो जाएगा और plus क्या मिलेगा C मिलेगा ठीक है यह हमारा आ गया अब यह क्यी बताई है में जरा यदी अत्रिक्त कामगार ध्यान देना यदी अत्रिक्त कामगार की संख्या अगर यक्स है अगर हम यह 0 कर दें यदि हम 0 कर दें, तो क्या हमें उत्पादन अत्रिक्त मिलेगा, क्या हमें उत्पादन अत्रिक्त मिलेगा नहीं, तो यह जो हमारा उत्पादन P है, यह परिवर्तन, तो इसमें परिवर्तन नहीं होगा, जब आप अत्रिक्त कामगार ले आएंगे, X जब आप ले आएंगे, तभी P में परिवर्दन होगा, और यदि मैं क्या करता हूँ, यक्स बरावबर 0, इसका मतलब मजदूर, जो अत्रिक्त मजदूर है, उनकी संख्या 0 कर दूँगा, तो जो उत्पादन P है, उसका परिवर्दन, हम कहेंगे उसमें परिवर्दन 0 हो जाएगा, हम कहेंगे समिकर्ण में मार रखें, C का मार हम निकाल लें, तो P बरावबर 0, और यहां पर X बरावबर 0 करेंगे, तो यह 0 हो जाएगा, और यह 0 हो जाएगा, तो आपको यहां से C बरावबर क्या मिलेगा, 0, C बरावबर 0 आपको मिल गया, अब आप इस equation में रख दीजेगा, अगर equation नंबर 1 माल लेते हैं, तो 1 से, समिकर्ण नंबर 1 से हम लिख सकते हैं, P बरावबर 100 X माइनस की पावर, 3 by 2, बटे 3 by 2, तो आप इसको काट दीजेगा, 3, 3 चोग 12, 4 और यह 2 से गुड़ा हो जाएगा, तो मिल सकता है, 100 X माइनस 8 X की पावर, 3 by 2, और C का मान 0 हो जाएगा, यह आपका मिला P, अब यहां तक हम निकाल ली हैं, अब हमसे क्या कह रहा है, यह दि फर्म 25 कामगार अधिक लगाती है, तो अगर 25 कामगार अधिक लगाएगी, तो उत्पादन अधिक होगा, तो कितना उत्पादन अधिक होगा, वह हम यहां पे लिखेंगे, तो यहां पर X के असान पे 25 कर दीजिए तो P हम यहां लिखेंगे X बराबर 25 तो क्या मिलेगा P बराबर 100 गुणे 100 गुणे 25 100 गुणे 25 माइनस 8 गुणा X के असान पे आप 25 कर दीजिए तो 25 की पावर हो जाएगा 3 by 2 तो 25 की पावर 3 by 2 तो इसको क्या लिखेंगे P बराबर 100 गुणे 25 कितना हो जाएगा 25 सो माइनस अब देखो 8 गुणा देखो यहां पे में क्या करा हूँ 25 का वर्गुण मतलब 1 by 2 आएगा 5 और 5 का क्यूब आएगा 125 तो इसका हाल यह हो जाएगा और यह आप इसको साल को लीजिए तो पचीश सो माइनस 8 पंचे चालिस आरदुना 16 चार बीस 8 एक अनमार 2 दस घटा दीजिए तो यह आजाएगा 1500 कितना आजाएगा 1500 यह 1500 है क्या परिवर्थन इसका मतलब यह हुआ कि जब तुम 25 का कारिगरियाम के कामगार अधिक लगाओगे 25 मजदूर अधिक करोगे तो उत्पादन 1500 अधिक हो जाएगा तो देखो पहले उत्पादन कितना हो रहा था 2000 नग अब तुम यदि 25 कामगार अधिक लगा दोगे तो परिवर्थन हम कहेंगे उत्पादन कितना बढ़ जाएगा 1500 बढ़ जाएगा तो सवाब आपसे पूछ रहा है तो नगों का उत्पादन का नया अस्तर तो पहले कितना था तो नया अस्तर देखो क्या जाएगा उत्पादन का तो पहले बन रहा था दो हजार अब पचीस कामगार तुमने अधिक लगा दिए उसकी वज़ा से पंद्रा सो नग अधिक बने तो पंद्रा सो इसमें जोड दीजिए कितना आ जाएगा ये तो दो जीरो पांच और तीन 35 सो नग ये आपका क्या होगा नए असतर तो इस प्रकार के सवाल हम लगा लेते हैं आईका हम अधर कोईशन देखते हैं इस सवाल में देखी क्या कहा जा रहा है मूल-बिंदु से गुजरने वाले एक वकर का सम्खरन ग्यात कीजिए एक वक्र का समयकर्ण ग्यात करना है जो कि मोल बिंद से गुजर रहा है आपको अत्रित जानकाई दी गई है साथ में कह रहा है यदि इस वक्र के किसी भी बिंद कोई भी बिंद ले लिजीए मैंने उसे लिया एक स्काव वाई से खीची गई असपर्स रेखा की परवर्ड़ता तो अगर हम जानते हैं परवर्ड़ता जो होती है वह हम जानते हैं से लिखते हैं यह बराबर होता है टेन थीटा और यह बराबर होता है डीडी एकसाफ वाई के आपके मैंने पताया था यहां पर देखिए किसी भी बिंदू से खीची गई असपर्स रेखा की परवर्ता मतलब क्या असपर्स रेखा की परवर्ता हम कहेंगे डीडी एकसाफ व कि योग के बडाबर तो ऊस विए चिची में असपर्स रेखा कि जो प्रवनता है विंदु के योगफल के क्या है बराबर यह आपको दिया हुआ है फिर आपको क्या आफ वाई इसको साल्प करने के तरीका आपको मालूम है वाई कुद है बुला लिए तो आएगा माइनस वाई इस उक्वल टू यक्स अब देखिए यह किस फार्म में आपको नजर आ रहा है रेखिए फार्म में और रेखिए रूप अगर यह है तो आप इसको कैसे हल करेंग किस रूप का है आपको पहचाना पड़ेगा तो यहां पर बताएगे य के सान पर वाई हो पी के सान पर क्या मिलना है माइनस वन और क्यू के सान पर क्या मिल राई एक्स तो आपको जब यह मालूम हो गया कि यह इस रूप का है तो क्या निकालेंगे आइफ निकालेंगे त dx तो यह आएगा e की power integration p का मान बोलो कितना है minus 1 dx is equal to e की power minus dx is equal to e की power minus x मिला आपको यह आपको मिला if अब देखिए आपको क्यों मालूम है if मालूम है तो जो इसका result आप जानते हैं क्या y into if is equal to integration q into if dx मान दीजे y का मान बोलो y to y है if का मान e की power minus x is equal to q का मान कितना है x यहाँ पर आप दीजे x into e की power minus x और यहाँ पर क्या चलना है dx इसका आप क्या करेंगी समाकल कर दीजे y into e की power minus x चलने दीजे इसका समाकल कैसे करेंगी तो ILEIT के इंसार आप इसको first इसको second फलमा लीजे x को बाहर छोड़ दीजे e की power minus x का समाकल करेंगे minus d dx of x integration e की power minus x फिर यहाँ पर क्या कर देंगी dx कर देंगी तो इसका समाकल करना आता है आप खंड सा हमें यहाँ पर लगा दिया है इसको first इसको second फलमान कर e की power minus x का क्या आएगा e की power minus x into minus 1 और minus d dx of x का 1 और e की power minus x into minus 1 dx आजाएगा अब यह मिल गया कितना minus x e की power minus x और minus minus हो जाएगा प्लस इसका समाकल फिर से क्या आजाएगा e की power minus x into minus 1 तो minus x e की power minus x और minus e की power minus x यह मिल जाएगा और यह मिला y into e की power minus x यह आपको मिल गया और यहां पर प्लस सी लगा ना मत भूलिए प्लस सी कर दीजिए प्लस सी इतनी बाद समझ में आ गई आपको आप देखिए हमारा वक्र आ रहा है लेकिन पहले हम से कामान निकालेंगे तो हम से क्या कह रहा है कि जो वक्र है यही वक्र का समीकर्ण है लेकिन यह जो वक्र का सम से होकर गुजरता है अतह वक्र के समीकरण वक्र के वक्र के समीकरण को संतुष्ट करेगा ठीक है वो जो point है उसको संतुष्ट करा दीजिये यहाँ पर जहाँ पर y है वहाँ 0 कर दीजिये तो क्या मिलेगा 0 इंटो e की power minus 0 is equal to minus 0 e की power minus 0 minus 1 e की power minus 0 plus c 0 into e की power minus 0 हो जाएगा 1 is equal to minus 0 into 1 minus e की power e की power 0 मतलब 1 हो जाएगा ये भी इसी तो खुल इम्मिला कि यहाँ पे 0 ये 0 तो 0 बराबर 0 minus 1 plus c तो यहाँ से c का मान कितना मिल जाएगा 1 मिल जाएगा अब c का मान यहां पर रख दीजिए आपका एंसर आजाएगा समय कर नूमबर एक से आप इसको समय कर नूमबर एक माल लिए हैं तो यहां पर क्या मिलेगा y into e की power minus x is equal to minus x e की इक 1 काम करिए E की पावर माइनस X से गुणा कर दिए तो E की पावर X से गुणा करेंगे तो इक पावर गया हो जाएगा एकश और प्लस E की पावर X हमने क्या किया दोनो पक्सवों में e की पावर x से गुणा किया, गुणा में घाते जुडती हैं, तो y into e की पावर 0 आ जाएगा न, और बराबर minus x e की पावर 0 यहां भी 0 आ जाएगा, माइनस यहां भी क्या आएगा e की पावर 0 प्लस e की पावर x, तो यहां से मिला क्या आपको, चलो मैं यहां लिख दे रहा y into e की पावर 0, e की पावर 0 का मतलब कितना, 1 बराबर minus x into 1, minus 1 और प्लस e की पावर x, क्या मिला y बराबर minus x, minus 1 प्लस e की पावर x, आप इक दोनों गधर कर लिएगा, y plus x plus 1 is equal to e की पावर x, यह आपका वो वक रा गया, जो की मोल बिन से गुजरता है और जिसके वक, किसी भी वक पर खीची गए, जो असपरसी होगी, उसकी प्रवरता, उसके निर्दृसांगों की योग की क्या होगी, बराबर होगी, यह हमारा answer आज आएगा, ओकी? आपको मैंने आज दो ही सवाल कराए हैं, और आप इससे संबंधित जो भी सवाल होगा, आप करिएगा, और जो नहीं आएगा, हमें बताइगा, और आपको एलेक्चर कैसा लगा, करिमन जिरूर कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, थैंक्यू, थैंक्यू स